साथियों नमस्कार। साथियों, आज बड़ा पावन दिवस है, आज अक्षय नवमी है। मतलब कार्तिक मास की नवमी को हम लोग परंपरागत रूप से आज आंवले के दिव्य वृक्ष की पूजा और आध्यात्मिक रूप से वंदना करते हैं। देखिए, हमारे आध्यात्मिक मंडल में तीन देव हैं, भगवान विष्णु, ब्रह्मा और शिव, जिसमें भगवान विष्णु को पालनहार माना गया है। तो आंवले वृक्ष भी पालनहार है। ये हमारे जितनी भी शारीरिक शक्तियाँ हैं, उन सब में इसके विशेष गुण मौजूद रहते हैं। इनके सेवन से ये किसी भी रूप में आप इसका आंवले का सेवन करें तो इसमें शारीरिक सौष्ठव में जो है ये भगवान विष्णु की तरह ही पालनहार वृक्ष है। ये इसकी महिमा है। यही दिव्य और आध्यात्मिक कारण है कि भगवान श्री कृष्ण जी ने गीता में आंवले को और कार्तिक मास को अपना स्वरूप बताया है। भगवान को सबसे ज़्यादा प्रिय कार्तिक मास है और उस कार्तिक मास में आंवला सबसे प्रिय है। वृक्षों में माना जाता है कि भगवान विष्णु का कार्तिक माह में वास जो है इसी आंवले वृक्ष में होता है और यही कारण है कि आज अक्षय नवमी को पहले देहात अंचल में आज के दिन ही विशेष पार्टियों का आयोजन भी आंवले के वृक्ष के नीचे होता था। तो चलिए उस पुरानी व्यवस्था को बनाए रखना बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि जो दिव्य शक्तियाँ हैं वो इन पौधों से ही प्राप्त होती हैं। और विशेषकर प्रकृति, पर्यावरण व जलवायु का जो दंश है, उसके दंश को समाप्त करने के लिए आपको दिव्य वृक्षों के नज़दीक ही रहना होगा और उनको लगाना होगा, उनका संरक्षण करना होगा, उनका संवर्धन करना होगा। तो ये यदि इस समय आपने आंवले की अच्छी रूप से गुड़ाई, सेवा और खाद अगर आपने इस समय उपयोगित कर दी आपके बाग में, बगीचे में, क्योंकि कई लोग इसकी व्यवसायिक खेती भी कर रहे हैं, तो हो सकता है कि आप भी कर रहे हों, तो अपने पौधों को इस समय आप विशेष उनकी सेवा करिए। सबसे बड़ा आशय यही था पहले भी और आज भी कि यदि व्यस्तता में आप समय नहीं निकाल पाए तो इस समय ज़रूर पौधे का रख रखाव अच्छा करिए, जिससे फिर आगे चल के फल बहुत अच्छे आएंगे और फलों में बहुत अधिक रस होगा और जब फल अधिक आएंगे तो अधिक से अधिक इसका लोग सेवन कर सकेंगे और लाभ उठा सकेंगे। ये मूल मंत्र है, ये मूल रहस्य है। अगर आपके पास जगह है, आपका मकान रोड साइड है, तो अपने मकान के सामने और नहीं तो गमले में आज आप आंवले का पौधा ज़रूर लगाइए। अब आंवले की भी बहुत अच्छी वैरायटियाँ आ गई हैं और गमलों में भी अगर आप इनको लगा लेते हैं तो गमले में भी इनका आप विकास कर सकते हैं। कृष्णा, कंचन और नरेंद्र टैन नरेंद्र टैन तो बहुत ही अच्छी है, समझ लीजिए कि उसका फल बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही गुणकारी है। औषधि रूप से, मेडिकेटेड रूप से नरेंद्र टैन जो है उसको आप लोग लगाइए और गमले में वो लग जाता है। इसके औषधि गुणों के कारण आज पूरी दुनिया में इसकी डिमांड है। विभिन्न इसके व्यंजन, च्यवनप्राश और कई रस जो है बहुत ही अमृता रूप में बन रहे हैं और पूरे विश्व में इनकी मांग है। और प्राचीन काल से ही चाहे हमारे ऋषि चरक रहे हों, सुश्रुत रहे हों, च्यवन ऋषि रहे हों, च्यवन ऋषि ने तो च्यवनप्राश का निर्माण ही इसी फलों के गुणवत्ता से ही किया है। तो इसका सेवन विभिन्न रूपों में आप करिए, अचार के रूप में करिए, बुकनू के रूप में करिए, किसी भी रूप में करिए, ये तो हर उसमें फलदायी है। और आज अक्षय नवमी को तो विशेष मान्यता है कि आज लक्ष्मी जी का भी वास इस पुण्यदायी वृक्ष पर होता है। बहुत बड़ी किंवदंती है कि आज जो है माँ लक्ष्मी जी ने भगवान विष्णु को इसी वृक्ष के नीचे आज खाना खिलाया था। तब से ये परंपरा है कि सभी लोग आज के दिन इसी वृक्ष के नीचे जाकर खाना खाते हैं। बच्चों सहित, परिवार सहित, सभी बड़े बूढ़े बच्चे सभी आनंद लेते हैं। तो चलिए आज की पार्टी आप भी इसी पावन वृक्ष के नीचे करें और लक्ष्मी जी की कृपा प्राप्त करें। साथ में प्रकृति और वृक्षों का जो सानिध्यता है उसकी भी प्राप्ति करें। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank.